नमस्कार, Apurva's kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ छोटी छोटी भूख को मिटाने के लिए एक आइडियल Sweet Dish की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आज हम बनाएंगे मीठी चीज़ Bread Toast. इस Bread Toast को बनाने में बहुत कम टाइम लगता है। आप इसे ब्रेकफास्ट पे सर्व कर सकती हैं या फिर इसे इवनिंग स्नैक की तरह भी सर्व किया जा सकता है। इस Bread Toast को बनाने के लिए टाइम जितना कम लगता है, Ingredients भी उतने ही कम यूज़ होते हैं। बहुत ही tasty ये Bread Toast बनकर तैयार होता है। बच्चे हो या बड़े, जिन्हें भी आप ये Bread Toast बनाकर खिलाएंगे, हर कोई आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। एक बार इस Bread Toast को ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारी आज की इस रेसिपी को कैसे बनाना है। सबसे पहले हम Butter और चीनी का एक मिक्स तैयार करेंगे। एक बर्तन में मैंने बड़े चम्मच से दो चम्मच Butter और बड़े चम्मच से ही डेढ़ चम्मच चीनी लेकर अच्छे से फेंट लिया है। चीनी और Butter को मिक्स कर लेने के बाद अब एक प्लेट में दो ब्रेड स्लाइसेस ले लें। एक Bread slice में हम Butter लगा देंगे और दूसरे Bread slice में Cheese Slice रख देना है। मैंने Cheese Slice काट कर रखा है, आप इसे बिना काटे भी डाल सकती हैं। अब जो Butter लगा हुआ Bread slice है, इसे हम चीज़ वाले Bread slice के ऊपर टोस्ट करेंगे और Butter वाले साइड को तवे के ऊपर रख दें। फ्लेम को लो रखना है। तवे के ऊपर ब्रेड रख देने के बाद दूसरे वाले Bread slice में भी हम अच्छे से Butter लगा देंगे। लो फ्लेम में हम ब्रेड को तब तक सेकेंगे जब तक कि इसमें एक सुनहरा रंग ना आ जाए और चीज़ मेल्ट ना हो जाए। दोनों तरफ से इसे अलट पलट कर सेक लेना है। फ्लेम को मीडियम या हाई ना करें, लो फ्लेम में ही ये बहुत अच्छे से सिक जाता है। आप देख सकती हैं काफ़ी अच्छा रंग आया है। दोनों तरफ से इस ब्रेड को मैंने सेक लिया है, चीज़ भी मेल्ट हो गया है। तो अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। सर्व करने के पहले मैंने इस Bread Toast को काट लिया था। आप चाहें तो इसे बिना काटे भी सर्व कर सकती हैं। तैयार है हमारी आज की ये रेसिपी। मैंने यहाँ Cheese Slice का यूज़ किया है, आप चाहें तो चीज़ क्यूब को ग्रेट करके भी डाल सकती हैं। आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं और वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो बस वीडियो देखकर चले ना जाएं। ऐसे ही इजी टू मेक और tasty रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दे ताकि मेरे अपलोड किए हुए हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। साथ ही अब आप मुझे व्हाट्सएप चैनल में भी फॉलो कर सकते हैं, तो फॉलो ज़रूर करें। आप मेरे वीडियोस कहाँ से देख रहे हैं और आपके नाम क्या हैं ये भी आप मुझे बताना ना भूलें। Thank you, thanks for watching.